गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम क्लास फिफ्थ का chapter number six be my multiple I will be your factor में Odd और Even numbers को जानेंगे कि Odd नंबर्स किसे बोलते हैं और Even numbers किसे बोलते हैं। तो even numbers first of all हमारे नंबर्स क्या होते हैं? नंबर्स हमारे होते हैं zero one two three four five six seven eight nine. इनके ये नंबर्स हैं हमारे, इनके बीच में से हमें Odd और Even numbers चूज़ करने होंगे। सो Even नंबर हमारे होते हैं number which is divisible by two with no remainder is called even number. मतलब वो नंबर जो टू से डिवाइड हो जाए कम्प्लीटली और उसका रिमाइंडर क्या हो, उसका रिमाइंडर क्या हो, कुछ रिमाइंडर ना हो, पूरा पूरा डिवाइड हो जाए। एग्जाम्पल्स हैं हमारे Even नंबर के ज़ीरो, ठीक है। अगर किसी डिजिट में ज़ीरो है, it means ten है, तो टेन को अगर हम टू से डिवाइड करेंगे तो टू फाइव ज़ा टेन, टू है टू वन ज़ा टू, टू, तो रिमाइंडर हमारा ज़ीरो आ रहा है। टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट, यानी ये कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा टू से, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये नंबर्स हमारे क्या हैं, Even नंबर्स है, यानी ये नंबर्स या फिर ये, ये नंबर्स अगर किसी भी डिजिट के लास्ट में होंगे तो वो हमारे Even नंबर्स होंगे। Next one is odd numbers. Odd numbers किसे बोलते हैं? Number which is not divisible by two. वो नंबर जो टू से कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता है, जिसमें रिमाइंडर रह जाता है, उसको हम बोलते हैं odd number. For example one three five seven nine, ये सब आ, क्या बोलते हैं, टू की टेबल्स में नहीं आते, यानी ये टू से डिवाइड नहीं हो सकते। डिवाइड हम तभी हो पाएंगे अगर वो उसकी टेबल से कम्प्लीटली आ रहा हो, ठीक है। तो ये हमारा Odd नंबर होता है। हमारा है how to find a even और Odd नंबर। हम Odd numbers और Even numbers को कैसे पता लगाएंगे कि ये Odd numbers है, ये Even नंबर है। सो ये देखिए, ये हमारा है two thousand four hundred and eighty seven. So हम क्या करेंगे Odd और Even numbers को फाइंड आउट करने के लिए कि ये नंबर हमारा Odd है, चाहे कितनी भी डिजिट का नंबर हो, ठीक है। अगर हमें Odd नंबर और Even नंबर फाइंड आउट करना है तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले देखो ये हमारे है ना, ये हमारा है zero two four six eight, ये हमारे Even numbers हैं। One three five seven nine ये हमारे Odd numbers हैं। तो हम इन नंबर्स की लास्ट की डिजिट चेक करेंगे सिर्फ। देखो जैसे ये लास्ट की डिजिट है हमारी कितनी है, सेवन है, ठीक है। तो ये सेवन चेक करेंगे, ये थ्री चेक करेंगे, ये टू चेक करेंगे, ये फोर चेक करेंगे और ये थ्री चेक करेंगे। इन सब की लास्ट की डिजिट हमारी कितनी है, ये हमारी सेवन क्या है, Odd है, तो यानी ये नंबर पूरा क्या होगा, Odd नंबर होगा। ये नंबर हमारा क्या है, Odd नंबर। ये भी हमारा क्या है, थ्री है, यानी ये भी हमारा क्या होगा, Odd नंबर। टू है यानी टू वन जा टू, टू से कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा, यानी Even नंबर। ये हमारा फोर है, टू से डिवाइड हो जाएगा, टू टू जा फोर, Even नंबर।
ये हमारा थ्री है, ये हमारा क्या हो जाएगा? Odd number. यानी Even numbers हमारे होते हैं zero two four six eight और Odd NUMBERS होते हैं one three five seven nine. Zero से लेके नाइन तक की जो डिजिट्स होती हैं हमारे, देखिए ज़ीरो से लेके नाइन तक नंबर्स हैं, इनमें हमारे Odd NUMBERS और Even numbers हैं। ये हमारा क्या है? Even number, odd number, even number, odd number, even number, odd number, even number, odd number, even number, odd number. यानी एक एक नंबर छोड़ के क्या है, ये हमारा zero two four six eight हमारा Even नंबर है और one three five seven nine हमारा क्या है, Odd NUMBERS हैं। ठीक है, तो ये हमारा है Even नंबर और Odd नंबर। अब हम चेक करेंगे find the sum and write whether they are odd और Even, यानी इन दोनों को ऐड करने पे जो हमारा आंसर आएगा वो चेक करना है कि हमारा Odd है कि Even. सो चेक कर लेते हैं हम। एट प्लस टू टेन, तो ये क्या है हमारा Even है, लास्ट डिजिट हमारी ज़ीरो है। ट्वेल्व प्लस एट कितना हो गया हमारा एटीन और टू ट्वेंटी, ज़ीरो है, ये हमारा क्या हो गया Even हो गया। सी है हमारा थ्री प्लस फोर कितना हो गया सेवन, Odd नंबर है हमारा ये। ठीक है, तो ऐसे हम नंबर्स चेक कर लेंगे ऐड करके कि ये Even है कि Odd है। कुछ conditions होती हैं जैसे odd plus odd, odd और Odd नंबर हमारे क्या होते हैं Even, Even plus even, यानी दो Even numbers होंगे तो वो हमारे Even होंगे। ठीक है, दो Odd NUMBERS होंगे तो वो हमारे Evens होंगे। Odd और Even नंबर होगा हमारा तो वो हमारा Odd होगा। ठीक है, यानी Even Even हमारे क्या होते हैं Even होते हैं, Odd Even हमारे के Odd Even हमारे Odd होते हैं, Odd Odd Even होते हैं। ठीक है, और अगर यहाँ पे Even और Odd नंबर है तो भी हमारा क्या होगा Odd नंबर होगा। ठीक है, तो ये है हमारे Odd और Even numbers. ठीक है।